हेलो दोस्तों, कैसे हो आप सब। मैं गायत्री आसरी। तो आज की इस वीडियो में मैं आपको सिर्फ एक मीटर कपड़े में लेडीज़ पजामे की कटिंग बताने वाली हूँ, वो भी एक बेहतरीन ट्रिक के साथ। देखिए, एक मीटर कपड़े में बाहर से सिलवाना पॉसिबल नहीं होता। यदि आपको सिलाई आती है और इस ट्रिक को फॉलो करते हो ना, तो फिर आप अपने लिए पजामा बना सकते हो। देखिए, मैं यहाँ पे आपको पूरा कपड़ा भी मेजरमेंट करके दिखाऊंगी कि ये मेरा कितना कपड़ा और मैंने एक मीटर में पजामा बना भी दिया है। तो यहाँ पे देखिए, जो ये कपड़ा है, ये कपड़े की चौड़ाई है, विड्थ है, और ये लंबाई है, और ये मेरा कपड़ा कितना है वो भी मैं आपको मेजरमेंट करके दिखाती हूँ। और ये वही कपड़ा है जो मैंने इससे पहले एक वीडियो डाली हुई है अम्ब्रेला फ्रॉक सूट की, उसी में बचा हुआ मेरा ये जो है कपड़ा है। तो मेरा चार मीटर कपड़ा था, मेरा ये बाकी का बचा हुआ कपड़ा है। और जो मैं इससे पहले मैंने जो वीडियो डाली है वो मैंने फ्रॉक सूट की डाली, अम्ब्रेला कट कुर्ती बनाई और अम्ब्रेला ही स्लीव बनाई है उसमें, और बाकी का ये कपड़ा मेरा बचा हुआ है। तो ये देखिए, एक मीटर मेरा यहाँ तक हो जाता है कपड़ा, ठीक है। उसके बाद जो एक्स्ट्रा कपड़ा है वो मेरा यहाँ पे, वो भी मैं आपको दिखा देती हूँ कितना है। तो देखिए, मैं जो है ना कम से कम कपड़े में जो है ड्रेस बनाने की कोशिश करती हूँ कि मेरे कम कपड़े में ड्रेस बन जाए। तो ये देखिए, यहाँ से यहाँ तक जो ये कपड़ा है, जो मेरा कपड़ा है ना वो दस इंच है, यानी कि जो मेरा ये कपड़ा है ना वो सवा मीटर के ही करीब है, इससे ज़्यादा नहीं है। और जो मेरा दस इंच का कपड़ा ना उसको मैं यूज़ करने वाली नहीं हूँ। और जो ये कतरने हैं ना, तो आप जब कटिंग करते हो तो आपकी इस प्रकार कतरने बच जाती होंगी, तो मैं इसी का ही यूज़ करने वाली हूँ इसमें पजामे के अंदर, ठीक है। तो आपको कैसे करना है, सबसे पहले आपको क्या करना है, जो कपड़ा ना आपके पास उसको आपको डबल कर लेना। डबल करने के बाद आपको फोर फोल्ड कर लेना है। फोल्ड करने के बाद ऊपर से आपको एक सीधी लाइन लगा देनी है। तो देखिए, जो ऊपर निशान लगता है वो कपड़े को सीधा करने के लिए लगाया जाता है। अब इसके बाद मैंने कपड़े को फोर फोल्ड किया है। फोल्ड करने के बाद जो कपड़े की चौड़ाई है वो मेरी ग्यारह इंच है, जो मेरी जो कम है, यानी कि मुझे यहाँ पे जो पूरा कपड़ा तेरह इंच रखना है। और वो तेरह इंच कपड़ा मैं कैसे कवर करने वाली हूँ, किस तरीके से करने वाली हूँ, तो इसको आप ध्यान से देखना, ठीक है। तो इसको कवर करने के लिए मैं जो साइड में पहला जो मेरा थाई है ना, थाई की तरफ मैं जो है न्यूज़पेपर लगाने वाली हूँ। मुझे यहाँ पे तेरह इंच का कपड़ा रखना है, तो उसके लिए पहले मैं न्यूज़पेपर लगाऊंगी। तो आपको भी इसी प्रकार पहले न्यूज़पेपर रख लेना है, डायरेक्ट कपड़ा नहीं रखना है कोई भी। तो मैं पहले इसको रख लेती हूँ, उसके बाद मैं आपको बताती हूँ। तो देखिए, यहाँ पे जो भी थाई के नाप लगेंगे वो पेपर पर ही लगेंगे। तो ऊपर से आपको क्या करना है, दो इंच फोल्ड करने के लिए, इलास्टिक डालने के लिए निशान लगाना है ऊपर से। फिर उसके बाद आपको लंबाई का निशान लगाना है। लंबाई के निशान लगाने के बाद आपको नीचे से भी डेढ़ या दो इंच फोल्ड करने के लिए निशान लगाना है, जैसे बेसिक पजामे में या Pant plazo में जैसे लगाते हैं ना, उसी तरीके से लगाने हैं, ठीक है। तो मैंने ये निशान लगा लिया है। तो आपको भी इस प्रकार पहले लंबाई का निशान लगाना है, ठीक है। तो ये मेरा पेपर जो है वो एक्स्ट्रा थोड़ी इसकी पहले मैं कटिंग करूंगी, क्योंकि इसकी वजह से वीडियो थोड़ी काली काली आ रही है। तो देखिए, ऊपर से मैंने दो इंच रखा है, नीचे से दो इंच रखा है फोल्ड करने के लिए, और लंबाई का निशान लगाया है, ठीक है। और मेरा यहाँ से थाई से कम है, इसलिए मैंने थाई की तरफ पेपर रखा है। यदि आपका कम हो पूरा तो आपको ऊपर से लेके नीचे तक पूरी लंबाई में पेपर रखना है। तो यहाँ से जो है ये थाई की कटिंग हो जाएगी, यानी कि आसन की कटिंग हो जाएगी। अब इसके बाद आपको आसन की लंबाई का निशान लगाना है, तो हिप का फोर्थ प्लस ढाई इंच या साइज़ बड़ा हो तो तीन इंच।
तो मैंने यहाँ पे ये निशान लगा दिया आसन की लंबाई का। अब नीचे आपको मोहरी का निशान लगाना है। जितनी भी आपको मोहरी रखनी है ना उसमें आपको एक इंच और प्लस करना है, उसके बाद आपको निशान लगाना है, या आप एक्स्ट्रा निशान लगा लीजिएगा। तो मैंने लगा लिया है। अब ऊपर कमर से जो है आपको हिप का फोर्थ प्लस दो इंच रखना होता है, तो मेरा ये पूरा यहाँ तक आ रहा है, यानी कि ग्यारह इंच मेरा ये पूरा आ गया है। अब इसके बाद यहाँ से जो आसन की लंबाई रखते हो तो मेरी आसन की लंबाई है। अब आसन की गोलाई के लिए मैं यहाँ पे दो इंच का निशान लगाऊंगी। यदि आपका साइज़ बड़ा तो तीन इंच लगाना है। तो मैं यहाँ पे दो इंच का निशान लगा लेती हूँ, तो आप अपने हिप के अकॉर्डिंग लगाइएगा। अब इसके बाद यहाँ पे गोलाई कर देनी है। तो इसी प्रकार गोलाई करने के बाद यदि आपको नीचे से जो है ना बॉटम ज़्यादा रखना हो ना तो थोड़ा सा जॉइंट आपका ज़्यादा आ सकता है, यानी कि जो एक्स्ट्रा कपड़ा लगेगा ना उसका जॉइंट थोड़ा आपका नीचे तक जाने वाला है, लेकिन मैं नहीं रखने वाली हूँ, तो मैं इतना ही जो है इसकी जो मोरी रखूँगी। अब इसके बाद यहाँ से आप लेग शेपर से इसको मिला दीजिएगा, यानी कि शेप बना दीजिएगा। तो आप इसकी गोलाई बिना लेग शेपर से भी कर सकते हो हाथों से। अब ऊपर से ध्यान से देखिएगा, यदि आपका कमर में कपड़ा कम हो चौड़ाई में ना, तो आपको जो है साइड में जो है थोड़ा थोड़ा आपका ज्वाइंट आएगा कपड़े का। पेपर आप ऊपर रखोगे, उसके बाद आपको इसकी कटिंग करोगे इस प्रकार, और जो आसन भी आपका बढ़ जाएगा थोड़ा सा, और इस प्रकार आपकी कटिंग हो जाएगी, ठीक है। तो इस प्रकार आप ज्वाइंट लगा सकते हो पहले पेपर रखने के बाद। अब यहाँ पे मेरा जो है तेरह इंच पूरा ही आया ये कपड़ा, यानी कि तेरह इंच हो गया। अब इसके बाद इसकी कटिंग कर लूँगी मैं। तो देखिए जो ये जॉइंट आएगा ना वो आपका दिखाई भी नहीं देगा। अब जब आप पेपर पर इसकी कटिंग करो ना तो आपको थोड़ा एक्स्ट्रा पेपर लेकर ही कटिंग करनी है, कम नहीं करनी है। बाद में जो एक्स्ट्रा होगा ना उसकी कटिंग कर लेंगे बाद में, इसकी कटिंग हो जाएगी। तो मैंने इसकी कटिंग कर ली। अब इसके बाद जो मेरा कपड़ा जहाँ तक मेरा ऊपर तक था ना, पहले मैं वहाँ पे आपको दिखा देती हूँ, यहाँ तक मेरा ये कपड़ा ऊपर तक था। अब इसको भी मैं एक्स्ट्रा लेके हुए इसकी कटिंग करूँगी, क्योंकि जो इतना आधा इंच का कपड़ा जो है ना वो सिलाई में चला जाएगा। आप चाहो तो इसको पूरा भी रख सकते हो। तो मैंने इसकी कटिंग कर दिया। अब नीचे जो बॉटम भाग है वहाँ पे भी फोल्ड का कट लगा लेना है और ऊपर भी आपको कट लगा लेना है। तो देखिए जो ये अंदर वाला पार्ट होगा ना वो आपका जुड़ा हुआ होगा, तो उसको भी आपको अलग अलग कर लेना है। तो मैं इसकी कटिंग कर लूँगी। अब जो मैंने पेपर पे कटिंग की है ना आसन की, तो उसको क्या करना, कपड़े पे आपको रख के कटिंग करना है। तो देखिए मेरा जो ये एक पीस है ना, इसी में मेरे दोनों पीस एक साथ निकल जाएंगे। अगर आपका साइज़ बड़ा हो, थोड़ा सा ज़्यादा चौड़ा या लंबाई में भी ज़्यादा आ रहा हो ना, तो आपके पास जो थोड़े लंबे पीस हो ना उस पर आप रख के कटिंग कर सकते हो। लेकिन मेरा इसी में ही जो है ये दोनों पीस एक साथ कटिंग हो जाएंगे, तो मैं इसमें ही कटिंग कर लूँगी। तो इस प्रकार ऐसे चार पीस कट करने हैं और चारों पीसों को कट करने के बाद इसको पजामे के साथ सेट करना है वापस वैसे ही जैसे पहले था, यानी कि आसन को आसन के साथ मिलाना है और मिलाने के बाद वहाँ पे आपको कट लगा लेना है जहाँ पे आसन की गुलाई आई हुई है, जहाँ पे निशान लगाया था। ऐसा करने से ये जो है आगे पीछे नहीं होंगे और कट को कट के मिलाने से बाद ही आपको सिलाई करनी है इसके ऊपर। देखिए दोनों का कट मिलाना ज़रूरी है। यदि आप दोनों के कट मिला के सिलाई नहीं करोगे ना, तो या तो जो आपने जो पीस कट की है ना वो आपका या तो ऊपर जॉइंट हो जाएगा या आपका नीचे जॉइंट हो जाएगा, यानी कि आगे पीछे हो जाएगा और आपका आसन जो है सही नहीं आएगा। तो इसलिए आप पहले कट लगा लीजिएगा। कट लगाने के बाद ऊपर से रखते हुए आप आपको यहाँ पे सिलाई लगानी है। तो मैं इस पर पहले सिलाई लगा देती हूँ, उसके बाद मैं आपको दिखाती हूँ।
तो मैंने ये सिलाई लगा दी है और ऊपर दाब वाली भी मैंने सिलाई लगा दी है, जिसको प्रेस सिलाई बोलते हैं, वो भी मैंने लगा दी है। अब देखिए इसके बाद आपको क्या करना है। अभी इन दोनों पीसों की आपको वापस सेटिंग करनी है, यानी कि फिनिश फिनिशिंग देनी है इनको। तो वो कैसे देनी है, पहले आप दोनों पीसों को एक साथ एक जैसा रख लीजिए, आगे पीछे नहीं होना चाहिए, पूरी अच्छी तरह से सेट कर लीजिएगा, क्योंकि यहाँ पर वापस कटिंग होने वाली है। तो मैंने यहाँ पे पूरी अच्छी तरह से इसको सेट कर लिया है। तो आपको भी इसी प्रकार पहले सेट कर लेना है और सेट करने के बाद इस पर आपको निशान लगाने हैं। जैसे पहले लगाए थे आसन की लंबाई का निशान लगाना है। आसन की लंबाई का निशान लगाने के बाद आपको क्या करना है, आसन की गोलाई का निशान लगाना है। और तो मेरा यहाँ पे पूरा आ रहा है, यहाँ पे देखिए यहाँ पे मेरा ज्वाइंट आया है। अब यहाँ पे जब आसन की गोलाई का निशान लगाओ तो नीचे आप देख लीजिएगा कि आपका कपड़ा छोटा बड़ा ना रहे, तो आप पहले ही एक्स्ट्रा कपड़ा कटिंग कर लीजिएगा। अब इसके बाद गोलाई कर दीजिएगा। गोलाई करने के बाद आपको वैसे ही नीचे शेपर पट्टी से आपको जो है निशान लगाना है। तो मैं यहाँ यहाँ पे भी जो है निशान लगा लूँगी और उसके बाद इसकी आपको कटिंग कर लेनी है। देखिए दोस्तों, ये कम कपड़े में बनाने का सबसे बढ़िया तरीका आप बना सकते हो इस प्रकार। तो इस प्रकार मैंने इसकी कटिंग कर दी। अब इसके बाद आसन को ज्वाइंट करना है। जैसे नॉर्मल पजामे में आसन को ज्वाइंट करते हैं वैसे ही करना है। एक पीस को मैंने सीधा रखा है, दूसरे पीस को इसके ऊपर उल्टा रखना है। उल्टा रखने के बाद आपको आसन की जो है सिलाई लगानी है, स्टिच कर देना आसन को। तो मैं इसकी सिलाई लगा लेती हूँ दोनों की। तो यहाँ पे मैंने ये आसन की सिलाई भी लगा ली है और ऊपर की तरफ मैं क्या करूँगी, यहाँ पे इलास्टिक डालने वाली नहीं हूँ, मैं नाड़ा डालूँगी इसमें। आप नाड़ा इलास्टिक कुछ भी डाल सकते हो, मुझे तो नाड़ा जो है कंफर्टेबल लगता है इसलिए मैं नाड़ा डालूँगी। इसलिए मैंने वो चीड़ी यानी कि नाड़ा डालने के लिए भी जगह बनाई है। अब ऊपर से आपको कपड़ा जो है इलास्टिक के लिए या नाड़े के लिए फोल्ड कर लेना है। उसके बाद यहाँ पे आप ध्यान से सुनिएगा, यदि आपके आसन में खिंचाव आता हो तो आपको क्या करना है, जहाँ से आसन की गोलाई आई हुई है ना वहाँ पे आपको थोड़े थोड़े नोचस लगा लेने हैं, यानी कि थोड़े थोड़े कट लगा लेने हैं थोड़ी सी दूरी पे ही, जहाँ पे गोलाई आई है वहाँ पे। इससे आपके आसन में खिंचाव नहीं होगा और झोल भी नहीं आएगा। अब इसके बाद आपको गिदरी वाली सिलाई लगानी है। तो गिदरी वाली सिलाई लगाने से पहले आपको दोनों की सिलाइयों को मिलाना है। आसन वाली सिलाई दोनों को आपस में मिलाने के बाद ही आपको नीचे से आ, सिलाई को शुरू करना है। पहले मिला लेना, उसके बाद आपको सिलाई को शुरू करना है और पूरे में सिलाई लगा देनी है। तो मैं इस पर पूरे में सिलाई लगा लेती हूँ, उसके बाद मैं आपको दिखाती हूँ। तो मैंने इस पर ये सिलाई लगा ली है, ऊपर से फोल्ड कर लिया है कपड़ा इलास्टिक या नाडा डालने के लिए। गिदरी में भी मैंने सिलाई लगा ली है। अब नीचे से बॉटम भाग को आपको फोल्ड करना है। जितना भी आपने फोल्ड करने के लिए कपड़ा रखा ना, पहले उतना आप फोल्ड कर लीजिएगा। और यहाँ पे आपको क्या करना है, यहाँ पे प्रेस कर लीजिएगा अच्छी तरह से। प्रेस करने के बाद ही आप सिलाई लगाइएगा तो आपका जो है बॉटम ऑफ वो फिनिशिंग के साथ बनेगा। अब यहाँ पे मैं बॉटम में सिलाई लगा लेती हूँ, तो मैंने ये सिलाई लगा ली। अब यहाँ पे मैं आपको एक ख़ास टिप्स और देना चाहूँगी। तो देखिए, यदि आपके गिदरी में खिंचाव आता हो ना, तो यहाँ पे जो सिलाई आती है ना अंदर की तरफ, ये देखिए दबी रहती है, उसको आपको क्या करना है, आपको यहाँ पे थोड़ा कट लगा देना है। कट लगाने से क्या होगा कि अंदर की जो सिलाई आती है ना, वो अंदर की तरफ गिदरी की तरफ, वहाँ पे आपका खिंचाव नहीं होगा बिल्कुल भी। आप एक बार ट्राई ज़रूर करना।
तो देखिए मैंने यहाँ पे पजामा रेडी कर दिया। जो मेरा ज्वाइंट था ना वो भी मेरा बीच में थोड़ा सा ही आया और मैंने नाड़ा भी इसमें बनाकर डाल दिया है। और जो मेरा कपड़ा बचा था ना दस इंच का, जो मैंने एक्स्ट्रा जो आपको दिखाया था, वो भी मैंने इसमें यूज़ बिल्कुल भी नहीं किया है। सिर्फ मैंने एक मीटर कपड़े में पजामा रेडी कर दिया है। तो आप अड़तीस इंच तक इस प्रकार जो अगर कपड़ा बचता हो ना तो आप तैयार कर सकते हो। तो मैंने यहाँ पे छत्तीस हिप का बनाया, तो आप अड़तीस हिप तक का पजामा बना सकते हो बड़ी आराम से। तो आप इस ट्रिक को एक बार ट्राई ज़रूर करना और यदि आपको ये अच्छा लगा हो आइडिया तो आपको लगे कि इस वीडियो को शेयर करनी चाहिए तो इस वीडियो को शेयर ज़रूर कर देना। तो मैं इसको आपको पहन के भी दिखा देती हूँ कि ये कैसा लगा है। तो ये देखिए मैंने इस पजामे को पहन भी लिया है और कहीं से भी मेरा टाइट नहीं है, एकदम मतलब बढ़िया पजामा बना है। और यदि आपको इस नायरा कट कुर्ती की कटिंग पूरी डिटेल के साथ देखनी है तो इसकी वीडियो मैंने डाली हुई है। यदि आपको देखनी है तो आप एंड स्क्रीन में मैं इसकी वीडियो डाल दूँगी, वहाँ से आप देख सकते हो। और इस पजामे के साथ मैंने अम्ब्रेला फ्रॉक बनाई है और इसकी वीडियो मैंने डाली हुई है। तो ये मैंने beginners वीडियो बनाई है, अगर आपको देखनी है तो वीडियो के एंड स्क्रीन में आपको ये वीडियो मिल जाएगी, देख सकते हो। और ये मैंने चार मीटर कपड़े में पूरा सेट रेडी कर दिया है। ये मेरा जो पजामा है वो भी मेरा टाइट नहीं है। तो दोस्तों इस ट्रिक को आप ज़रूर फॉलो करना। यदि आपको वीडियो अच्छी लगी हो ना तो वीडियो को लाइक ज़रूर कर देना, शेयर भी ज़रूर कर देना। और यदि आप पहली बार इस वीडियो को देख रहे हो ना तो चैनल को भी सब्सक्राइब ज़रूर कर देना। तो आपके लिए मैं इसी प्रकार सिलाई से जुड़ी हर एक प्रकार की वीडियो इजी तरीके से, इजी मेथड से बताती रहूँगी। यदि आप फेसबुक से वीडियो को देख रहे हो तो फॉलो ज़रूर कर देना। तो मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए सभी को बाय बाय।